तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि realme का नार्जो सीरीज़ जो कि एक बजट सेगमेंट में आता है तो वो काफ़ी पॉपुलर है और उसी का नेक्स्ट सीरीज़ जो कि 60 सीरीज़ है, Realme Narzo 60 series, वो अभी लॉन्च करने वाला है realme जुलाई के फर्स्ट वीक में। तो इसके सारे स्पेसिफिकेशंस आउट हो चुके हैं, इसकी प्राइस भी रिवील हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम सभी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कर्व इनटू the next वो किस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं? वो ये टैगलाइन यूज़ कर रहे हैं अपने डिस्प्ले को लेके। और यहाँ पे बीस हज़ार से नीचे के वाले फ़ोन में वो Curved Display लाने का आजकल ट्रेंड चला हुआ है। तो ये टैगलाइन है realme का अपने डिस्प्ले को लेके, जो कि इस स्मार्टफोन में एक Curved Display आने वाली है। इस स्मार्टफोन के डिज़ाइन की बात करें तो ये डिज़ाइन वाइज एक प्रीमियम फ़ोन की तरह दिखता है। यहाँ पे आपको Curved Display देखने को मिल जाएगा और बैक साइड में जो कि realme का न्यू कैमरा सेटअप है, उसी तरह का सेटअप इसमें भी कैमरा सेटअप मिल जाएगा बैक साइड में। और वहीं इसके डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे आपको 6.43 इंचेस की एक 90 हर्ट्ज वाली सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल जाएगी, जो एक फुल एच डी रिजोल्यूशन में आने वाली है। इसके डिस्प्ले की पीक ब्राइटनेस 1000 निट्स होने वाली है। और वहीं हम बात करें इसके फ्रंट साइड की तो यहाँ पे आपको एक Curved Display मिलेगी जिसपे एक आपको पंच होल कैमरा देखने को मिल जाएगा, सेल्फी कैमरा पंच होल होने वाली है। दोस्तों यहाँ पे मीडियाटेक का 6020 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा आपको, जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर है। और इसमें कितने बैंड्स होने वाले हैं वो तो अभी फ़ोन आने के बाद पता चलेगा कि इस फ़ोन में आपको फाइव जी कितने बैंड्स मिलने वाले हैं। इस सीरीज़ में दो फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं, एक Narzo 60 Realme Narzo 60 और दूसरा Realme Narzo 60 Pro. Narzo 60 में आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6020 चिपसेट देखने को मिलेगा और वहीं 60 प्रो में आपको मीडियाटेक का ही डायमेंसिटी 7050 चिपसेट देखने को मिलेगा। नार्जो 60 में बैटरी कितनी आने वाली है तो इसमें आपको एक पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाएगी और 33 वॉट फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट मिल जाएगी। अब बात आती है स्टोरेज की, तो यहाँ पे आपको L P D D R four X RAM देखने को मिल जाएगा और U F S two point two storage देखने को मिल जाएगी। ये किस स्टोरेज कम्बिनेशन के साथ आता है वो अभी क्लियर नहीं है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इसका जो बेस मॉडल है उसमें six plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट होने वाला है। फाइनली बात आती है प्राइस की, तो ये स्मार्टफोन बीस हज़ार से नीचे आने वाला है, शुरू होने वाला है और इसकी प्राइस होने वाली है अठारह हज़ार रुपये, सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।